Hi guys welcome back to my channel Khabari Divya आप सबका स्वागत करती है। दिव्या अग्रवाल, जी हाँ BiggBossOTT winner Divya Aggarwal और Varun Sood, इन दोनों को कौन नहीं जानता है। ये बहुत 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 ज़्यादा खूबसूरत जोड़ी है और बहुत लंबे टाइम से एक दूसरे को डेट कर रहे हैं। लेकिन एकदम से ऐसा कुछ हुआ जैसे कुछ घंटों पहले ही दिव्या ने इस चीज़ का सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे बता दिया कि वो जो है उनका और वरुण का जो रिलेशनशिप था, जो डेट कर रहे थे, अब वो एक दूसरे को डेट नहीं कर रहे और उन दोनों का ब्रेकअप हो गया। जी हाँ, उन दोनों का ब्रेकअप हो गया और बहुत ही इमोशनल पोस्ट लिखा है दिव्या ने और आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा और उन्होंने ये भी कहा कि मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रही हूँ, मैं किसी को ब्लेम नहीं कर रही हूँ, कई चीज़ें होती हैं लेकिन अब क्या कर सकते हैं। लेकिन आपको ये बताऊँ कि जब से उन्होंने अपने ब्रेकअप की खबर जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर डाली, एकदम से सोशल मीडिया पे आग सी लग गई है। कोई भी इस चीज़ को विश्वास नहीं कर पा रहा है क्योंकि दोनों का जो की जोड़ी थी बहुत ज़्यादा क्यूट और बहुत ज़्यादा वायरल है और लोग इनको खूब पसंद करते हैं, इनकी क्यूटनेस को खूब पसंद करते हैं, इनके नेचुरल अंदाज़ को खूब पसंद करते हैं। लेकिन ऐसा कहा जा रहा है कि ये र्यूमर्स हैं या क्या सच है ये नहीं पता कि Madhurima Roy, जो आप देख सकते हैं अभी फ़ोटो में नज़र आ रही है, Madhurima Roy को डेट कर रहे हैं चुपके से Varun Sood, जो इनके ब्रेकअप का रीज़न है। जी हाँ, आपको बता दूं ये इंस्टा स्टोरी में जहाँ पे वरुण दिखाई दे रहे हैं, ये स्टोरी इंस्टा पे मधुरिमा मधुरिमा ने शेयर की थी और कुछ देर के बाद ये डिलीट कर दी और उसमें टैग कर किया था वरुण को और साथ में लिखा था हैश टैग लव अफेयर। और उसके बाद से कि कुछ घंटों बाद ही दिव्या ने ब्रेकअप की खबर सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर साझा की। और आपको बता दूं कि जब से वर दिव्या ने ये खबर जो है सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर साझा की है, एकदम से आग से लग गई है और लोग जो है इस बात को विश्वास नहीं कर पा रहे कि दिव्या और वरुण का ब्रेकअप हो गया है। आपको बता दूं कि कई सारे सेलिब्रिटीज़ का रिएक्शन भी आने लगा है और जीशान का पहला रिएक्शन आया था जिसमें जीशान ने कहा मैं भगवान से ये प्रार्थना करता हूँ कि सब कुछ ठीक हो जाए और तुम दोनों एक दूसरे के पास वापस लौट आओ। आपको बता दूं कि कई सारे रिएक्शन आ रहे हैं और लोग जो है Madhurima को भी ट्रोल करते हुए नज़र आ रहे हैं और हर कोई ये कह रहा है कि Madhurima को चुपके से टर्की में है अभी Varun Sood, और लोग कह रहे हैं कि वरुण जो है वहीं पे उन्हें चुपके से डेट कर रहे हैं। और जब से इंस्टा पे उन्होंने स्टोरी, Madhurima ने स्टोरी शेयर की जिसपे Varun Sood नज़र आ रहे हैं और लव अफेयर लिखा था और अब उन्होंने वो डिलीट कर दिया इंस्टा पे, तो तब से और भी इस खबर को आग से पड़ गई। आप क्या कुछ कहना चाहेंगे ज़रूर बताइएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।